आज हम बात करेंगे magic fat loss pill clean butrol के बारे में जो कि आज कल कुछ जादा ही यूज हो रहा है और इसे लेकर मेरे पास भी बहुत सारे सवाल आए हैं किसार हमें किस तरह से cycle प्लान करना चाहिए clean butrol को हमें कितने doges में लेना चाहिए क्या ये fat loss के लिए use करना safe है बैसे देखा जाए तो YouTube पर already clean butrol के ओपर बहुत सारे वीडियो जाब लेकिन किसी भी वीडियो ने complete जानकारी नहीं दी है क्योंकि ये बहुत ही sensitive matter है ये आपके health के ओपर बहुत ज़्यादा impact डालता है इसल साथ मेरा जो खुद का practical experience है बहुत आपके साथ से अरगा इसलिए वीडियो को end कर जरूर देखिए क्योंकि क्लास 3 drug category में आता है बेटा 2 agonist drug category जो होता है उसमें आता है clean butrol ये करता क्या है ये आपके bronical muscles को dilate कर सकता है मतलब आपके bronical muscles जैसे कि आपके lungs dilate करना उसको expand करना बढ़ा करना तो ये चीज़ें ये करता है क्योंकि ये जो है asthma percent का medicine है जो लोग breathing नहीं ले पाता है तो ये क्या करता है उनका lungs को expand करता है ताकि थोड़ा easy हो air आने जाने ये उसका main purpose है main काम है ठीक है और इसका doges उन लोगों को दिया जाता है बहुत ही कम है 0.02 mg से लेके 0.03 mg अब आता है आप लोगों का main सवाब क्या इससे fat loss होता है जी based on scientific research इससे fat loss होता है क्योंकि ये repatitioning process पर काम करता है repatitioning मतलब जब आप कोई भी physical activity करते है वार्काउट करते है तो आपके muscles को energy याने की calories की ज़रोत होती है जब आप clean control यूज करते हैं तो ये क्या करता है आपके body के fat cell है उसमें जो calories टोड़े उसे breakdown करके वही calories को आपके muscles को provide कराता है जिसके बज़े से आपका fat loss है जल्दी होता है थोड़ा effectively होता है लेकिन एक बात यहां पर ध्यान देने की ज़रोत है कि ये जो research हुआ है ये किछिक इनसान के ऊपर नहीं हुआ है क्योंकि इनसान के ऊपर इसको research करने सेफ है या नहीं है उसके बाद हम बात करेंगे cycle के बारे में और dogesis के बारे में ठीक है और इसके जो side effect है उसका बहुत बड़ा list है पहले मैं आप लिस्ट बता देता हूं फिर मैं practical experiences आपके साथ शेयर करूँगा पहले side effect इसका आता है increased heart rate, rapid breathing, heart participation, chest pain, tremors, anxiety and electoral imbalance practically आप 3 major side effect क definitely बढ़ेगा ठीक है आप ज्यादा काईयों नहीं कर पाऊगे कभी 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 आपको लगेगा कि आप out of breathe हो जा रहे हो मतलब नर्माली जब आप squat लगाते हो तो definitely आप लोगो को पता है उसमें ज्यादा power की energy की ज़रोत होती है और आपका जो breathing बहुत तेजी से चलता है अग है उसका दूसरा साइड़ी और तीसरा सबसे खतरनाक साइड़ी वह है हाठ पाल्टीपेशन हाठ पाल्टीपेशन का मतलब क्या होता है वासे नर्मल जैसे में भी बेठा हूं या फिर आप बेड पर से लेटे हो अचानक से आपको लगा कि आपके अंदर से कुछ खाली हो अब डूम से मतलब हाठ बंद हो गया बीट करना जस्त मतलब सम्मीली सेकंड के लिए मतलब एक सेकंड भी बहुं सकते वह फील आएगा मतलब बार डर जाओ गया तो जो लोग अल्युज कर रहे होंगे उस लोग को अल्लेडी से फील कर चुके होंगी हाठ पाल्टीपेशन यह बहुत यहादर रिस्की है कुछ भी हो सकता है इसमें आपका हार्ट डिजीज हो सकता है हएवार्ट फेलॉर भी हो सकता है ठीक है अब یہ जो होता है इसका में मेर डिजन भोह है ओवर्डोजिंग जैसे मैन अल्यड़ी पहले आपको बता इया है कि जो अस्तमा पेसेंग केंजी तक भी ब्रांट्स बनाते हैं क्लें बुट्रोल तो बंदे क्या करते हैं लाके डारेक्ट ले लिया या शिक्स्टी का ले लिया तो डेफिनेटली इस हीडिपेट आपको देखने को मिलेगे तो अगर आप ये टाबलेट यूज कर रहे हो आपको हार्ट पाल्टिपेशन या बहुत ज़्याद आउट ब्रीद फील हो रहा है तो आप जो गल्ती कर रहे हो बहें अबर्डोज कभी भी गल्ती से ग्लेंग वुट्रोल 20 mg से ज़्यादा एक टाइम पर आपको नहीं लेना ह चाहते हैं तो 20 mg करके दो बार में लिए 16 cc लेना का हसे तीन बार में लेंगे एक साथ में कभी भी 20 mg से ज्यादा नहीं ले अगर आप 20mg से जाधा नहीं लेगे तो आपको अपिसाइं हो रहा है, तो जल्दी से आपना DOJ को कम किजिए 20mg. साइकल होता है कि आप हफते में इसे चार दीन उसको छोड़ दीजिए फिर Нेक्स दफ चार दीन उसको छोड़ दिजिए तीन दीन जोड़ दीजिए और डोजेश के बिल्कुल भी जरुड़त नहीं, 40 Mg उसके जड़ाने की जरुड़त। किसी किसी बंदे को 60 mg तक जाने की पड़ती है जो रख नहीं तो 40 mg काफी है और उसको 20 mg में डिवाइड करके दो बार आप ले सकते हैं एक मॉर्णिंग में ले लिजिए सुभे जो एंटी स्टोमा काड़ी वाप करते हैं बहां पे ले लिजिए और एक प्री वार्काउट में BCMG ले तो इस तरह से आप साइकल करेंगे तो आपको अच्छा रेजल्ट मिलेगा जो बंदा कंपीट नहीं करता है नार्मली फैट लास करना चाहता है बहुत ज़्यादा फैटी है उनको मैं क्लेन बुट्रोल कभी भी रेकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि जब आपके बिर्फुल भी सेफ नहीं है मैं किसी को भी रेकमेंड नहीं करता हूँ कि लेंग बुट्रोल फैट लॉस के लिए यूज करें जो लोग कंपीटेटीव बड़ी विल्डर है उनकी बात अलग है कि उनको पता है वो क्या रिस क्लेर है वानाबोले इस यूज करते हैं डिफर सब्सक्राइब करने के लिए हफते में सिर्फ चार दिन लीजिए तीन दिन छोड़ी इस तरह सब चार से छे हपते तक का साइकल कर सकते हैं वार्काउट कैसा रहेगा सप्लिमेंटेशन क्या-क्या चाहिए पीडी आप क्या-क्या ले सकते हैं तो सारे चीजे मैं आपके